हरी ओम तत्सत अश्टावक्र गीता सुनते सुनते भी आत्मज्यान संभव है जिस प्रकार राजा जनक को अश्टावक्र ने आत्मोत कराया राजा जनक को अश्टावक्र को सुनते सुनते ही आत्मज्यान प्राप्त हो गया क्योंकि आत्मग्यान कोई ऐसी प्रक्रिया नहीं है जिसे step by step प्राप्त किया जाए आत्मग्यान एक ऐसी गटना है जो पात्रता होने पर किसी भी समय कहीं भी घट सकती है चाहे आप गोडे पर ही योना चड़े हों जैसा कि राजा जनक को हुआ था राजा जनक में वह पात्रता मौझूद थी इसलिए अश्टावक्र तुरंधी काम कर गए राजा जनक को ग्यान शिरोमणी अश्टावक्र द्वारा घोडे के पागडे में दूसरा पैर रखते समय दिया गया यही ग्यान अश्टावक्र गीता के रूप में प्रसिद है अश्टावक्र गीता या अश्टावक्र सहीता भारतिया अध्यात्म का अतुल्निय ग्रंध माना जाता है ऐसा ग्रंध जिसे पढ़ते पढ़ते सुनते सुनते ही आत्म ग्यान हो सकता है स्वामी विवेकानन ने स्वाम लिखा है उनके कक्ष में स्वामी राम कृष्ण परमहंस के एक और किताब भी थी अश्टावक्र सही था अगर कोई वै पुस्तक निकाल कर पड़ता तो राम कृष्ण परमहंस उसे देख लेते और वै उसे मना कर देते वै उसके अलावा उसे श्री मत भगबत गीता या दूसरा ग्रंत पड़ने को देते लेकिन उन्होंने अश्टावक्र गीता स्वामी विवेकानन को पड़ने के लिए कहा और वै जबर्दस्ती उसे पड़वा कर सुनना चाहते थे कहा जाता है इस पुस्तक को पड़ते पड़ते ही स्वामी विवेकानन ध्यानस्त हो गए और उनके जीवन में क्रांती घड़ गई जिस प्रकार श्रीमत भगबत गीता में बगवान श्री कृष्ण द्वारा अर्जुन को संभोतित करते हुए जन समानिय को धर्म एवं कर्म की शिक्षा प्रदान की गई उसी प्रकार अश्रावक्र गीता में जिशी अश्रावक्र द्वारा राजजनक के माद्यम से मानपता को आत्मग्यान का उदेश दिया गया अश्टरवक्र गीता में किसी भी क्रिया, पूजा, प्रात्ना, ध्यान, कर्म, भक्ती, बजन कीतन, योग, हट योग, कुछ भी अवश्यक नहीं माना गया अश्टरवक्र का मानना है कि क्रियाएं केवल अहंकार को पोशित करती हैं वह केवल दिखावाया अडंबर मात्र होती हैं अंधकार को हटाने के लिए की जाने वाली सभी क्रियाएं केवल मुर्कता हैं आपको इसे हटाने के लिए सिर्फ दीपक जलाना हैं, ज्यान का प्रकाश लाना हैं, अंधकार गयब हो जाएगा ज्यान प्राप्ती का मर्ग केवल बोध है श्री अश्टावक्र की मान्यता है कि आत्मा कहीं खोई नहीं है जिसे आपको ढूणना है या प्राप्त करना है वे प्राप्ती ही है यह केवल विस्मृत हो गई है उसे बुने स्मरण में लाना है इसके लिए कुछ करना नहीं है केवल अपने आपको खाली मात्र कर देने से ही यह क्रिया हो जाती है गौतम बुद्ध ने छे वर्ष तक खुब तप किया कुछ नहीं मिला अंत में निरंजना नदी के किनारे लेड गए जैसे ही खाली हुए शुन्य की स्तिती में पहुँचे तो उसी शण उन्हें बुद्धत पर प्राप्त हो गया अश्टावक्र गीता श्रीमत भगवत गीता से किस प्रकार अलग है आई ही देखते हैं श्रीकृष्ण गीता में 18 खंड है जिने अध्याय कहा गया है अश्टावक्र गीता में 20 प्रकरन है जिन्हें सुत्रों में पिरोया गया है श्रीकृष्ण की गीता में ज्यान, भग्ति, कर्म, सब का समनवे है परमात्मा प्राप्ती के अने को मार्क बताए गए है केवल सत्य के उपासक है, इसके बारे में ओशोक भी कहते हैं, अश्ट्र वक्र समन्वे वादी नहीं है, सत्य वादी है, सत्य जैसा है, वैसा कहा गया है, बिना किसी लाग लपेट के, सुनने वाले की चिंता नहीं, सुनने वाला समझे गा या नहीं, भाग तो नहीं जाएग नरास तो नहीं हो जाएगा कोई परवाही नहीं की अश्ट्रावक्र किसी को यूद करने के लिए प्रेहरित नहीं कर रहे वे केवल ज्यान की जिग्यासा को शांत कर रहे हैं इसलिए वे सत्य का विशुद्धतम रूप ही वर्नित करते हैं जबकि श्री किष्ण के साथ ऐसा उनका उदेशे एक राजनितिग्य की भूमिका में साम दंड भेद सभी का प्रेयोग करते हुए अरजुन को यूद के लिए खड़ा करना था इसलिए सत्य की परवाना कर करम योग पर ही बल देते हैं श्री कृष्ण की गीता का उबदेश संसारिक व्यक्तियों के लिए बहुत ही श्रेष्ट है जीवन का युद्ध जीतने में श्री कृष्ण की गीता महत्वपूर्ण है यदि विशुद एवं ततकाल ग्यान की प्राप्ति के द्वारा मोक्ष प्राप्त करना है तो ऐसे मो मुक्ति कैसे होती है तथा विराग्य कैसे प्राप्त होता है संपूर्ण अध्यात्म का सार इन प्रश्णों में समाहित है श्री जनक के इन तीन प्रश्णों का समाधान अश्रावक्र जी ने तीन वाक्या में कर दिया और इन्हें सुनते सुनते ही जनक को आत्म अनुभू आना ही पात्रता है इसमें पूर्व के कई चन्मों का योगदान होता है राजा जनक में यह बोध था वह विद्वान थे उन्हें समझ थी इसलिए अश्टावक्र ने उन्हें कोई विधिया नहीं बताई ना याम नियम साधने को कहा ना कोई आसन मुद्रा योग प्राणाया ध्यान करने को कहा सीधा उनके बोध को स्पर्श कर दिया वह जनक जागरित हो गए अश्टावक्र का सारा बल ज्यान पर है मनुष्य शरीर मन पुद्धी एवं अहंकार में ही जीता है जिस से उसे सुख दुख का अनुभव होता है जबकि मनुष्य इन में से कोई नहीं है बह्ष विशुद्ध चेतन्य है शरीर में स्थित यह चेतन्य आत्मा एवं विश्व की समस्त्थ आत्माओं में एकट्व भाव ही भ्रम्व है दोनों अभिन्न है यह चेतन्य ना करता है ना भोगता है। यह सबका साक्षी, निर्विकार, निरंजन, खृया रहित एवम स्वेंप्रकाशित है। यह समख़ संसार मैं व्याप्थ है एवम समख़ संसार इसमें व्याप्थ है। संसार उसी चेतन की अभिव्यक्ती मात्र है, इस चेतन्य का ज्यान हो जाना ही मुक्ति है, अश्टवक्री जी कहते हैं कि मोक्ष कोई वस्तू नहीं है, जिसे प्राप्त किया जाए, ना कोई स्थान है जहां पहुचा जाए, ना कोई भोग है जिसे भोगा जा सके, ना रस है ना इसकी कोई साधना है, ना इसकी कोई सिद्धी है, ना यह स्वर्ग में है, ना सिद्ध शिला पर, विश्यों में विरस्ता ही मोक्ष है, विश्यों में रस है तो संसार है, जब मन विश्यों से विरस हो जाता है, तम मुक्ती है, विश्यों में अनासक्त हो जाना ही मुक्ती यही विराग्य ज्यान, मुक्ति अथार्थ, संपूर्ण मौक्ष, विज्यान का सार है। अश्टावक्र जी कहते हैं, इन संसारिक विश्यों के प्रती, जो तुमारी आसकती है, उसे विश्य के समान मान कर छोड़ दें, तथा स्वयम को वही विश्युद्द चेतन्य आत्मा मान कर उसमें निष्ठा पुर्वक स्थित हो जाएं। अश्टावक्र की ये विदी, प्रखर एवं, तेव्र, प्रतिभा संपन व्यक्ति के लिए ही उपयोगी है। समाने व्यक्तियों को किसी ना किसी क्रिया से गुजरना होगा, भिन-भिन इस्तर के व्यक्तियों के लिए भिन-भिन मार्ग हैं। श्री अश्टावक्र महा गीता आत्म ज्यान के इचुक व्यक्तियों के लिए निश्ची थी एक ऐसी नोका है जिसमें बैटकर इस संसार रूपी भव सागर को पार कर मुक्ति लाप लिया जा सकता है जो की जीव की उच्चतम स्थिती मानी जाती है हरी ओम तचसत